तो अभी हम इस लेशन में क्ले से चीजे बनाना सीखने वाले यहाँ पे एक पोयम है तो हमने क्ले से इस पोयम का मतलब क्या है क्ले से नहीं नहीं चीजे बनाई है नहीं बनाई है जो बहुत थीन है लेक बनाई है जो फैट है तो यह बियर जैसे लग रहा है बैट जैसे लग रहा है इस लाइक अ स्नेक अन लाइक कर स्नेल इस लिटिल करली टेल अ शैगी में अ ड्रॉपी बेर्ड इस एर अर लॉंग इस स्माइल इस वेर्ट तो यह हमने स्नेक श्नेल यह से भब इस क्ले से बना सकते तो आप एसे क्ले लेके कोई भी अनिमल कोई भी चीज बना सकते है टो क्ले से बहुत सारी अलग अलग चीजे बनाने में बहुत मज़ा आता है तो क्या करना है प्लास्टिक बैग लेके गार्डन में जाना है आपके आसपस के अरिया में और वहां से मीट्टी कलेक्ट करनी है और उसमें से जो भी डस्ट है कोई भी लियूज भी गर है वो सब बाहर निकलना है उसे साप करके लेना है और उसके बाद उसे थोड़ा सा रगडना है शॉफ्ट बनाना है फिर उसमें थोड़ा सा पानी आट करके उसे जैसे हम आटा गुनते उस तरह गुनना है फिर वो और वो कले तयार होता है और उसे हम कोई भी अब्जेक्ट बना सकते है यहां पर क्ले नेकलेज दिया है हमें क्या करने है टेक सम प्ले इन यह हैं लोग गलोग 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 ब्लू इस टाइनी बाल मेंक सम टाइनी बाल ओफ ले पेंट इस बाल विद अट्रेक्टिव कलर तो में माला बनाने के लिए क्या करना है कलर के कले लेना है और इसके देखे इसे कले लेना है मैंने ये कलर का ही कले लिया है इसलिए इसे कलर करने की ज़रुत ने और इसके छोटे-छोटे बॉल बनाने ताकि हम इसकी माला बना सके इस तरह आपको हाथ पे लेके उसको राउंड राउंड गुमाना है इस तरह आपको यह बॉल बनाने भी बॉल बनाने के लिए हम छोटी वाली स्टिक ले सकते हैं ताकि उससे होल सकते होल बना सके अभी इस बॉल को होल बनाने के लिए हमें कया करना जोटा उलना है हम अच्छे से माला बना सके इसे सब भी बॉल में हमको होल बना के लेना है और फिर हमको ठ्रेड लेनी है और इसमें ये सब होल डालके हमें माला बना लिए बॉल डालके देखें आप नीडल ले सकते हैं या फिर इस तरह भी आप डाल सकते हैं नीडल लेंगी तो एकड़म परफेक्ट होगा इसका शेप बिगड़ेगा नहीं अब हम लेतें नेक्स्ट बॉल इस तरह में सभी बॉल इस इस त्रेट के अंदर डालने दा कि हमारी सुन्दर माला बन सके इस तरह में जो सुन्दर माला बन के रेड़ी हो रही है देखे यह हमारी माला बन के रेड़ी हो गए इस तरह आप अलग अलग डिजाइन के माला बना सकते हैं नेक्स्ट के पेपर वेट अफ लेट मट्रियल रिक्वाइर अस्मॉल बालून पीस आफ टीशू पेपर निउस पेपर पीसेज ग्लू पीन पेंट ब्रश लो दबलून ताइद थ्रेड अच इट माउथ अमें क्या करना एक बलून लेना है और उसको मूँ पे थ्रेड बा गाने वरी ऑर ऊसके उपर टीशू पेपर निउस पेपर के तुकडे लगाने है और थोडासा थोड़ी सी जागा रखनी है अब लबलून को ओपन करने के लिए फिर हमें बलून वो पीसे सुखने के लिए रखने है और उसके बार हमें क्या करना है हमने जो थोड़ी जगा रखी थी उसमें हमें पीन मारने है ताकि वो बलून फूच सके फिर हमें एक हॉलो बॉल मिलेगा पेपर का अभी हमें उसे क्या करना है ख्ले से उसे टाइट करना उसके उपर क्ले लगाना है जहाँ पर हमने उपन किया वहाँ पर क्ले लगाना है फिर आपको उसके उपर क्ले लगाना है क्ले के उपर आपको जो कलर चाहिए उस कलर से उसे प्रेंट करना है नेक्स्ट डे प्रिपेर डिफरेंट आइटम फ्रॉम कले। कले से टोटोईज बने। उसके लिए हमें क्या लगेगा सेमी सर्कल बाौल, कले, टेलकॉम, पाउडर, पेंशिल, ब्रॉश, वॉाटर कलर 1974 पहले हमें सेमी सर्कल का बाौल लेना है। तो इस तरह हमें एक semi circle लेना है, देखे हैं, उसके बाद हमें क्या करोड़ अतलत हैताए GPS, उसके उपर spread करने ताकि clay easily spread हो सके, अब इस बाल को हमें cover करना है clay से, देखे इस तरह हमें होसे में सरकल क्ले से कवर करना है यह सरकल कवर हो गया अभी हमें क्या करना है और हमें अभी क्ले लेके इसे उसका हेल बनाना है इसे हमें लगाना है और अभी उसके जे फूर लेक से वह बना रहे है उसके लिए भी हमें क्ले लेना है और इसे लेक जैसे शेप देना है हातों से इस तरह हम को टोटा इसको 4 लेक जोते हैं तो फोर लेग्स हमें बनाने है और फिर उसे इस तरह से जॉइन करने है अगर हमको टॉटाइस की आइस बनाने उसके लिए हमें पेंसिल से उसकी आइस बनानी होगी अगर देखिए लेग्स बनके रेडी हो गए अभी हमें यहाँ पर टॉटाइस की आइस बनानी है तो अभी हाँ पर हम क्ले से ही उसको आइस बनाते आप चाहिए दो पेंसिल से या फिर ब्लैक क्ले से बना सकते देखिए यह हमारा टॉटाइस बनके रेडी हो गया तो इस तरह आपको वीडियो देखिए टॉटाइस बनाना है आपको इसको अच्छे से प्रेस करने है ताकि यह निकले ना नेक्स्ट है कस्टड अपल अभी हम देखते कस्टड अपल कैसे बनाते उसके लिए हमें क्या लगेगा क्ले और ग्रीन कलर या फिर आपके पास ग्रीन कलर का क्ली है तो आप डाइरेक्ट ग्रीन कलर का क्ले यूज कर सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना है ग्रीन कलर का क्ले लेना है और उसको गोल राउन बनाना है इस तरह एक राउंड बनाना है और उसके बाद हमें इसके उपर लगाने के लिए छोटे-छोटे बॉल्स बनाने है इस तरह छोटे-छोटे बॉल्स बनाने है पुदा कस्टर्ड एपल पर हमें ये अभी हमें क्या करना है ये जो बॉल्स बनाए है वो हमें इसके उपर इसे लगाने है इसे प्रेस करना है तो हमें इसकी स्टीम बनाने इसके लिए भी हमें तोड़ा सक ले लेना है और स्टीम जैसे उसको शेप देना है तो इस तरह स्टीम बनाने है और हमें इसी कस्टर्ड एपल के उपर लगाने है तो ये हमारा कस्टर्ड एपल बनके रेडी हो गया तो इस तरह आपको कस्टर्ड एपल बनाना है तो मेक मॉर्ड स्टिक की बाइडिंग कोवजख चाह इच माटरियल रिक्षेल्लम मअर्ड शट उप अ प्लास्टिक ग्लू तो हमें मीं पर ज्टोड को स्टिक की बनाना हो तो हमें उसमें क्या एड्ट करना होता है स्प्रेट आउट प्लास्टिक शीट अन दे ग्राउड तो हमें फ्लोर पे असे प्लास्टिक शीट फैला नहीं है और उसके बाद फिर हमें उसके उपर मच डालने है प्लास्टिक शीट के उपर जैसे इस पिच्चर में दिखा है, उसके बद हमें small quantity of husk, cotton chaf and पानी उसमें डालना है, और उसको एसे आटे जैसे गुनना है, उसके बद हमें उसके अंदर glue और पानी फिर से डालना है, अभी धीरे धीरे जो मड़े हमारी sticky और flexible बनेगी, ताकि हम easy से कोई भी shapes का object बना सके तो इस तरह हम mud sticky बना सकते तो यहाँ पर हमारा ये lesson complete होता है तो आपको ये video अच्छे से देखके clay से object बनाने Thank you